पिछला क्लास में हम नाभिकीय रिएक्टर के बारे में बात कर रहे थे। नाभिकीय रिएक्टर क्या है, नाभिकीय रिएक्टर के भाग कौन कौन से हैं, जिसमें आप लोग को बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव था। सभी नाभिकीय रिएक्टर से रिलेटेड जो भी है वो सब ऑब्जेक्टिव के रूप में ज़्यादातर पूछा जाता है। आज हम लोग बात करेंगे ऊर्जा बैंड के बारे में। ऊर्जा बैंड कह रहा है कि ऊर्जा बैंड क्या है, ऊर्जा बैंड क्या है, ये सब लैंग्वेज पर आधारित टॉपिक है, केवल लैंग्वेज है, कोई मैथमेटिकल इक्वेशन नहीं, केवल लैंग्वेज समझना है। कह रहा है कि ऊर्जा बैंड क्या है और ऊर्जा बैंड के आधार पर ठोस में सुचालक, कुचालक और अर्धचालक को परिभाषित करें। <clears throat> ऊर्जा बैंड क्या है और ठोस में ऊर्जा बैंड के आधार पर सुचालक, कुचालक और अर्धचालक को परिभाषित करें। ठोस में ऊर्जा बैंड क्या है और ऊर्जा बैंड के आधार पर सुचालक, कुचालक और अर्धचालक को परिभाषित करें। तो बहादुर हम बात करते हैं ठोस में ऊर्जा बैंड क्या है। तो बहादुर हम जानते हैं कि प्रत्येक पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं। प्रत्येक पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं जिन्हें परमाणु कहा जाता है। प्रत्येक पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं जिन्हें परमाणु कहा जाता है। परमाणु की ऊर्जा विभिन्न स्तरों में बटी होती है। परमाणु की ऊर्जा विभिन्न स्तरों में बटी होती है जिसे ऊर्जा स्तर कहा जाता है। परमाणु की ऊर्जा विभिन्न लेवल में, विभिन्न स्तर में बटी होती है जिन्हें ऊर्जा स्तर कहा जाता है। परमाणु की जो ऊर्जा है विभिन्न स्तरों में बटी होती है जिन्हें ऊर्जा स्तर कहा जाता है। ऊर्जा स्तर को आप जानते होंगे K L M N O dot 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 द्वारा सूचित किया जाता है। K L M N O dot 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 द्वारा सूचित किया जाता है। या आप भी जानते होंगे कि किसी भी परमाणु की ऊर्जा अलग अलग कक्षा में बटी होती है, अलग अलग लेवल में बटी होती है, तो जिसे हम ऊर्जा स्तर कहते हैं और ऊर्जा स्तर को K L M N O dot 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 से सूचित करते हैं। जब एक परमाणु अनेक परमाणुओं से घिर जाता है, जब एक परमाणु अनेक परमाणुओं से घिर जाता है, घेरा जाता है, तो उनके बीच खींचातानी शुरू हो जाती है, उनके बीच क्रिया प्रतिक्रिया शुरू हो जाता है। जब एक परमाणु अनेक परमाणुओं से घिर जाता है तो उनके बीच क्रिया प्रतिक्रिया होने लगती है।
इस प्रतिक्रिया का प्रभाव भीतरी ऊर्जा स्तर पर नहीं पड़ता है। अभी जानते हो तो कुछ भी होगा भीतरी ऊर्जा स्तर पर या भीतरी कक्षाओं में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो इस प्रतिक्रिया का प्रभाव भीतरी ऊर्जा स्तर पर नहीं पड़ता है, लेकिन बाहरी ऊर्जा स्तर बहुत प्रभावित होते हैं। इस प्रतिक्रिया का प्रभाव भीतरी ऊर्जा स्तर पर नहीं पड़ता है, लेकिन बाहरी ऊर्जा स्तर प्रभावित होते हैं, बाहरी ऊर्जा स्तर प्रभावित होते हैं। तो इस प्रतिक्रिया के प्रभाव के कारण बाहरी ऊर्जा स्तर और छोटे-छोटे टुकड़ों में बढ़ जाते हैं। बाहरी ऊर्जा स्तर और छोटे-छोटे टुकड़ों में बढ़ जाते हैं, जिसे हम ऊर्जा बैंड के नाम से जानते हैं। बाहरी ऊर्जा स्तर और छोटे-छोटे टुकड़ों में बढ़ जाते हैं, जिन्हें हम ऊर्जा बैंड के नाम से जानते हैं, जिन्हें हम ऊर्जा बैंड के नाम से जानते हैं। ऊर्जा बैंड तीन प्रकार के होते हैं। ऊर्जा बैंड तीन प्रकार के होते हैं। पहला है संयोजकता बैंड, संयोजकता बैंड, वैलेंस बैंड। ये टॉपिक एग्जाम में पिछला चार सालों में दो बार पूछ चुका है। संयोजकता बैंड, वैलेंस बैंड। दूसरा है चालन बैंड, कंडक्शन बैंड, और तीसरा है वर्जित क्षेत्र, फॉरबिडन बैंड। ऊर्जा बैंड तीन प्रकार के होते हैं। पहला है संयोजकता बैंड, वह ऊर्जा बैंड जो इलेक्ट्रॉन से पूरा पूरा या आंशिक रूप से, यानी वह ऊर्जा बैंड जो इलेक्ट्रॉन से अंशतः या पूर्णतः भरा होता है। वह ऊर्जा बैंड जो इलेक्ट्रॉन से अंशतः या पूर्णतः भरा होता है, या तो पूरा पूरा भरा रहता है या लगभग भरा होता है, संयोजकता बैंड कहलाता है। वह ऊर्जा बैंड जो इलेक्ट्रॉन से पूरा पूरा भरा हुआ है, वह ऊर्जा बैंड जो इलेक्ट्रॉन से पूरा पूरा भरा हुआ है या अंशतः भरा हुआ है, अंशतः माने लगभग लगभग, पूर्णतः माने पूरा, अंशतः या पूर्णतः भरा होता है, संयोजकता बैंड कहलाता है। वह ऊर्जा बैंड जो इलेक्ट्रॉन से अंशतः या पूर्णतः भरा होता है, संयोजकता बैंड कहलाता है। संयोजकता बैंड में इलेक्ट्रॉन पूरा पूरा भरा होता है या लगभग भरा होता है। संयोजकता बैंड में इलेक्ट्रॉन पूरा पूरा भरा होता है या लगभग भरा होता है। संयोजकता बैंड में इलेक्ट्रॉन पूरा पूरा भरा होता है या लगभग भरा होता है, पूरा पूरा भरा होता है या लगभग भरा होता है।
इस तरह से यह संयोजकता बैंड हुआ। और चालन बैंड में इलेक्ट्रॉन जो है लगभग खाली होता है या हल्का हल्का कहीं भरा होता है, यानी चालन बैंड जो इलेक्ट्रॉन से अंशतः या पूर्णतः खाली रहता है, संयोजकता बैंड जो अंशतः या पूर्णतः भरा होता है, और चालन बैंड जो अंशतः या पूर्णतः खाली रहता है, यानी या तो पूरा खाली है या तो लगभग खाली माना जाएगा। इस तरह से तीन चार गो इलेक्ट्रॉन है, खाली है, इसमें पूरा भरा हुआ है, ये संयोजकता बैंड, इसमें जगह खाली नहीं है। तो संयोजकता बैंड में इलेक्ट्रॉनों को चलने के लिए जगह रिक्त नहीं रहता है। संयोजकता बैंड में इलेक्ट्रॉन को चलने के लिए जगह रिक्त नहीं होता है, यानी संयोजकता बैंड में मुक्त इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें रिक्त जगह नहीं होता है। चालन बैंड में रिक्त जगह बहुत उपस्थित होता है, इसलिए इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। संयोजकता बैंड में रिक्त इलेक्ट्रॉन, मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें रिक्त जगह नहीं होता है। चालन बैंड में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं क्योंकि इसमें रिक्त जगह होता है। यहां पर एक वर्ड आया बार बार, रिक्त और मुक्त। रिक्त और मुक्त, रिक्त और मुक्त में क्या अंतर है? रिक्त माने खाली और मुक्त मतलब भी खाली। रिक्त मतलब भी खाली और मुक्त मतलब भी खाली, लेकिन रिक्त मतलब जगह खाली, मुक्त मतलब कोई वस्तु खाली। रिक्त मतलब जगह खाली और मुक्त मतलब कोई वस्तु खाली। जैसे इलेक्ट्रॉन में रिक्त जगह है, इलेक्ट्रॉन रिक्त होता है, इलेक्ट्रॉन रिक्त होता है मतलब इलेक्ट्रॉन में जगह खाली होता है। और इलेक्ट्रॉन मुक्त होता है मतलब इलेक्ट्रॉन फ्री होता है। जैसे हम आपसे पूछते हैं कि क्या आपका बस रिक्त है, क्या आपका बस रिक्त है, यानी मेरा पूछने का मतलब है कि क्या आपके बस के अंदर जगह खाली है। और यदि हम कहते हैं कि क्या आपका बस मुक्त है, यानी हम साटा करना चाहते हैं क्या आपका बस उस दिन खाली है, तो हाँ सर खाली है, जहिया कहिए तहिया चल देंगे। तो मुक्त का मतलब, जैसे मान लीजिए हम मुक्त हैं, हम रिक्त नहीं है, हम मुक्त हैं। रिक्त कमरा रिक्त होता है, कमरा आदमी से खाली है, कमरा रिक्त है, तो जगह रिक्त होता है और कोई वस्तु मुक्त होता है। मुक्त मतलब ही खाली, रिक्त मतलब ही खाली। रिक्त मतलब जगह खाली, मुक्त मतलब कोई वस्तु खाली। हम आशा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा। तो वह ऊर्जा बैंड जो इलेक्ट्रॉन से पूरा पूरा भरा हुआ है संयोजकता बैंड, और वह ऊर्जा बैंड जो इलेक्ट्रॉन से पूरा पूरा खाली है वो चालन बैंड। संयोजकता बैंड में इलेक्ट्रॉन को चलने के लिए जगह बिल्कुल नहीं है, चालन बैंड में इलेक्ट्रॉन को चलने के लिए जगह ही जगह है। संयोजकता बैंड में मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, चालन बैंड में मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। संयोजकता बैंड में मुक्त इलेक्ट्रॉन क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि इसमें रिक्त जगह नहीं है। और चालन बैंड में मुक्त इलेक्ट्रॉन इसलिए होते हैं क्योंकि इसमें चलने के लिए जगह खाली है। और संयोजकता बैंड और चालन बैंड के बीच का जो अंतराल है, संयोजकता बैंड और चालन बैंड के जो बीच की गैपिंग है इसे हम वर्जित क्षेत्र कहते हैं। संयोजकता बैंड और चालन बैंड के बीच की जो गैपिंग है उसे हम वर्जित क्षेत्र कहते हैं। संयोजकता बैंड और चालन बैंड के जो बीच की गैपिंग है उसे हम वर्जित क्षेत्र कहते हैं। दोनों के बीच के जो गैपिंग है उसे वर्जित क्षेत्र कहते हैं। ये रहा ऊर्जा बैंड के बारे में। प्रत्येक पदार्थ छोटे-छोटे कणों से मिलकर बने होते हैं जिन्हें परमाणु कहते हैं। परमाणु की ऊर्जा छोटे-छोटे स्तरों में बटी होती है जिसे ऊर्जा स्तर के नाम से जानते हैं। परमाणु की ऊर्जा छोटे-छोटे स्तरों में बटी होती है जिसे हम ऊर्जा स्तर के नाम से जानते हैं। ऊर्जा स्तर को K L M N O dot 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 द्वारा सूचित किया जाता है। जब एक परमाणु अनेक परमाणुओं से घिर जाता है तो उनके बीच खींचातानी होती है। इस खींचातानी का प्रभाव बाहरी ऊर्जा स्तर पर पड़ता है, लेकिन भीतरी ऊर्जा स्तर पर प्रभाव नहीं पड़ता है। बाहरी ऊर्जा स्तर और छोटे-छोटे टुकड़ों में बढ़ जाती है जिसे हम ऊर्जा बैंड के नाम से जानते हैं। ऊर्जा बैंड तीन प्रकार के होते हैं, संयोजकता बैंड, चालन बैंड और वर्जित क्षेत्र। वह ऊर्जा बैंड जो इलेक्ट्रॉन से पूरा पूरा भरा हुआ है वो संयोजकता बैंड है, जो इलेक्ट्रॉन से पूरा पूरा खाली है वो चालन बैंड है। संयोजकता बैंड में इलेक्ट्रॉन को चलने के लिए रिक्त जगह नहीं होता है, चालन बैंड में इलेक्ट्रॉन को चलने के लिए रिक्त जगह होता है। संयोजकता बैंड में चूंकि चलने के लिए जगह नहीं है इसलिए इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, और चालन बैंड में चलने के लिए जगह है इसीलिए इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन होते हैं। ये हुआ ऊर्जा बैंड के बारे में। अब कहता है कि ऊर्जा बैंड के आधार पर पदार्थ को तीन भागों में बांटा गया है। ऊर्जा बैंड के आधार पर ठोस को तीन भागों में बांटा गया है, सुचालक, कुचालक और अर्धचालक। यहाँ थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा। इस चैप्टर में ऊर्जा बैंड के आधार पर ठोस को तीन भागों में बांटा गया है, सुचालक, कुचालक और अर्धचालक। हम लोग चैप्टर वन में पढ़े थे, याद होगा कि पदार्थ दो ही प्रकार के होते हैं, सुचालक और अचालक। अचालक पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, कुचालक और परावैद्युत माध्यम, याद होगा आप लोगों को। वहां पर अर्धचालक के बारे में कोई दूर दूर तक बात नहीं थी। वहां पर अचालक पदार्थ दो प्रकार का होता है, कुचालक और परावैद्युत माध्यम, ऐसा हमने बताया था। ठीक उसी तरह ठोस में ऊर्जा बैंड के आधार पर तीन भागों में बांटा गया है, सुचालक, कुचालक और अर्धचालक। समझने की कोशिश करिएगा। वह पदार्थ जिसमें संयोजकता बैंड, वह पदार्थ जिसमें संयोजकता बैंड और चालन बैंड एक दूसरे के संपर्क में होते हैं, वह पदार्थ जिसमें संयोजकता बैंड और चालन बैंड एक दूसरे के संपर्क में होते हैं या एक दूसरे पर चढ़े होते हैं, एक दूसरे के संपर्क में होते हैं या एक दूसरे पर चढ़े होते हैं। एक ऐसा पदार्थ जिसमें संयोजकता बैंड और चालन बैंड एक दूसरे के संपर्क में होते हैं या एक दूसरे पर चढ़े होते हैं, सुचालक कहलाता है। जब एक दूसरे के संपर्क में होंगे, एक दूसरे पर चढ़े होंगे, तो वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई शून्य हो जाएगा, वर्जित क्षेत्र रहेगा ही नहीं। एक ऐसा पदार्थ जिसमें संयोजकता बैंड और चालन बैंड एक दूसरे के संपर्क में होते हैं या एक दूसरे पर चढ़े होते हैं, सुचालक है। एक ऐसा पदार्थ जिसमें संयोजकता बैंड और चालन बैंड एक दूसरे के संपर्क में होते हैं या एक दूसरे पर चढ़े होते हैं, सुचालक है। सुचालक है। सुचालक में वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई शून्य होती है। सुचालक में वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई शून्य होती है, जिसके कारण संयोजकता बैंड के कुछ इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में हमेशा अपने आप आ जाता है। चूंकि ये गैपिंग खत्म हो गया और ये पूरा पूरा भरा हुआ है, तो संयोजकता बैंड के कुछ इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में अपने आप आ जाता है। संयोजकता बैंड के कुछ इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में अपने आप आ जाता है, ये हमेशा उपस्थित होता है, जो कि मुक्त इलेक्ट्रॉन के रूप में होता है। जब इसमें से इसमें आ गया तो इसमें भले ही जगह ना हो, लेकिन इसमें तो जगह है, तो ये मुक्त इलेक्ट्रॉन के रूप में होता है। और थोड़ा सा भी वोल्टेज देंगे तो ये इलेक्ट्रॉन चलने लगेगा और धारा का प्रवाह होने लगेगा। ये इलेक्ट्रॉन को थोड़ा सा भी वोल्टेज देंगे, धारा का प्रवाह होने लगेगा, इलेक्ट्रॉन चलने लगेगा। वो एक ऐसा पदार्थ जिसमें संयोजकता बैंड और चालन बैंड एक दूसरे के संपर्क में होते हैं या एक दूसरे पर चढ़े होते हैं, एक दूसरे के संपर्क में होते हैं या एक दूसरे पर चढ़े होते हैं, ये हमारा सुचालक कहलाता है। सुचालक में वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई शून्य होती है। सुचालक में वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई शून्य होती है। सुचालक में वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई शून्य होती है। इसमें संयोजकता बैंड के कुछ इलेक्ट्रॉन हमेशा चालन बैंड में अपने आप होते हैं, जो कि मुक्त इलेक्ट्रॉन के रूप में होते हैं और यही इलेक्ट्रॉन धारा प्रवाह का कारण बनते हैं। लेकिन कुचालक में, कुचालक में संयोजकता बैंड और चालन बैंड के जो बीच की ये गैपिंग है, वर्जित क्षेत्र, ये इतना ज़्यादा चौड़ा हो जाता है, इतना अधिक चौड़ा हो जाता है कि संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन कितना भी वोल्टेज दें चालन बैंड में आ ही नहीं पाते हैं। कुचालक में ये वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई इतनी ज़्यादा हो जाती है, वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई इतनी ज़्यादा हो जाती है कि संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन को कितना भी वोल्टेज दें चालन बैंड में आ ही नहीं पाता है, चालन बैंड में नहीं आ पाता है। कितना भी वोल्टेज दे चालन बैंड में नहीं आ पाता है। और जब चालन बैंड में नहीं आएगा तो इसका मतलब धारा की जो इलेक्ट्रॉन होंगे वो मुक्त नहीं होंगे, और मुक्त नहीं होंगे तो धारा का प्रवाह नहीं होगा, यानी कुचालक में धारा का प्रवाह नहीं होता है। क्यों? क्योंकि इसमें वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई बहुत अधिक होती है, जिससे संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में नहीं आ पाते हैं।
जिससे संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में नहीं आ पाते हैं। इस एग्जाम्पल को थोड़ा समझिएगा। गांव देहात में आप कभी नोटिस किए होंगे, एक ऐसा फैमिली है जिसमें कम से कम तीस गो फैमिली मेंबर है। एक ऐसा घर है जिसमें फैमिली मेंबर तीस गो है और एक बगल में ही, ठीक उसके बगल में एक ऐसा घर है जिसमें तीन ही फैमिली मेंबर है, सास ससुर और पतो, मान लीजिए तीन ही फैमिली मेंबर है। इस घर में तीस गो मेंबर हैं, इसमें तीन ही मेंबर है। तो इस तरह के परिस्थिति में आप लोग नोटिस किए होंगे कभी कि इस घर के फैमिली मेंबर कोई एक जरूर इसके यहाँ हमेशा उपस्थित होता है। आप नोटिस ऐसा किए होंगे कि बड़ा वाला जो फैमिली ग्रुप है उस घर के एक आदमी, कोई एक औरत, कोई एक लड़की इस घर में हमेशा आके बैठी रहती है। चाहे वो आराम करने के लिए बैठे, गपशप करने के लिए बैठे, रिलैक्स करने के लिए बैठे, या घर में से काम करने से भागने की वजह से बैठे, वो अलग बात है, लेकिन इस घर में जरूर आके रहेगी। क्यों? क्योंकि इसमें इसको आराम करने का मौका ही नहीं मिल रहा था, रिलैक्स होने का मौका ही नहीं मिल रहा था, इतना भीड़ बढ़ जाता है, इसलिए इसमें से निकल के आदमी इस घर में जरूर आता है। आप अभी कभी ऐसा नहीं देखे होंगे कि इसमें से निकल के इसमें कोई जाए, नहीं, इसी में से इसमें निकल के आदमी आता है हमेशा। आप बस में जाइए, पूरा बस ठूसा ठूस भरा हुआ है, थोड़ा सा भी बस रुकेगा ना तो दरवाजा पर दस पंद्रह आदमी उतर जाता है तुरंत, दो मिनट के लिए वो रुकेगा तो उतर जाएंगे, और फिर जब बस चलेगी तो चढ़ेंगे। हमेशा जब भी बस रुकेगी दस आदमी तुरंत उतर जाएंगे, फिर बस चलेगी चढ़ेंगे। इसका रीजन क्या है? क्योंकि अंदर इतना जगह कम है और जैसे ही रुका तो जगह खाली मिला तो आदमी उतर गया। तो संयोजकता बैंड और चालन बैंड जब संपर्क में रहेंगे तो इसमें इतना चूंकि भरा हुआ जगह है कि इसमें से कुछ इलेक्ट्रॉन हमेशा इसमें उपस्थित होते हैं। कभी-कभी आप लोग नोटिस किए होंगे, कभी कहीं जाइएगा किसी के यहाँ फंक्शन उंक्शन में, मान लीजिए किसी के यहाँ घर पे गए हैं, फंक्शन में गए हैं, शादी ब्याह में, समियाना मियाना में गए हैं, बहुत ज़्यादा भीड़ है वहाँ पर, बहुत ज़्यादा भीड़ है, आदमी रात में आप बहुत कष्ट से सोए हुए हैं, सुबह में देखिएगा दो तीन आदमी बाहर से चल के आएंगे, यार दोस्त आपके दो को बाहर चल के आएंगे, आप पूछिएगा कहाँ रह सर ये तो नहीं के, तो आदमी कहता है कि तू लोग एजा सुता रहनु, हमनी के होने व्यवस्था रहे। आदमी कहता है कि हमनी के होने व्यवस्था रहे, तो आदमी जो समियाना में रहता है वो सोचता है कि ओह हमनी के जे गर्मी में परेशान रह गई जाए कि बड़ा जाके आराम सुत गई सर। तो ये उसी लिए वो लोग, यदि यहाँ पर व्यवस्था होती ना तो वो दोनों यहाँ से जाते ही नहीं, लेकिन चूंकि इतना यहाँ पर ठसा ठस व्यवस्था थी, कंजस्टेड व्यवस्था था कि ये यहाँ से भाग करके कहीं दूसरे जगह अरेंजमेंट करवा लेता आदमी। तो जब सटा हुआ रहेगा ना तो संयोजकता बैंड के कुछ इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में हमेशा उपस्थित होता है।
जो कि फ्री रहता है और यही धारा प्रवाह का कारण बनता है। लेकिन यदि हम बात करते हैं जब कुचालक में, तो संयोजकता बैंड और चालन बैंड के बीच की गैपिंग इतनी ज़्यादा हो जाती है कि कितना भी वोल्टेज दीजिए, कितना भी लालच दीजिए, संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में नहीं आ पाते हैं। मतलब इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं हो पाता है और धारा प्रवाहित नहीं होता है, तो कुचालक है। अर्धचालक की हम बात करें, अर्धचालक की हम बात करें तो अर्धचालक में कहता है कि संयोजकता बैंड और चालन बैंड के जो बीच की गैपिंग है ये न तो बहुत ज़्यादा होती है और ना ही बहुत कम होती है। संयोजकता बैंड और चालन बैंड के बीच की जो वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई है वो कम होती है, जिसके वजह से संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन अपने आप तो चालन बैंड में नहीं आते हैं, संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में अपने आप तो नहीं आते हैं, लेकिन वोल्टेज देने पर जरूर आ जाते हैं। सुचालक में अपने आप आ गए थे, कुचालक में वोल्टेज देने पर भी नहीं आए, लेकिन अर्धचालक में अपने आप तो नहीं आते हैं, लेकिन वोल्टेज देने पर आ जाते हैं। अर्धचालक में वोल्टेज देने पर आ जाते हैं। तो कह रहा है कि संयोजकता बैंड के कुछ इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में अधिक वोल्टेज आरोपित करने पर आ जाते हैं, चालन बैंड में आ जाते हैं। संयोजकता बैंड के कुछ इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में अधिक वोल्टेज आरोपित करने पर आ जाते हैं और ये फिर से मुक्त इलेक्ट्रॉन के रूप में रहते हैं और यही इलेक्ट्रॉन धारा प्रवाह का कारण बनता है। यदि आप लोगों को इस यहाँ तक में कोई प्रॉब्लम हो तो आप बेझिझक सवाल कर सकते हैं। अभी तक तो अभी तक आपने देखा ऊर्जा बैंड, ऊर्जा बैंड तीन प्रकार के होते हैं, संयोजकता बैंड, चालन बैंड और वर्जित क्षेत्र। ऊर्जा बैंड के आधार पर, ऊर्जा बैंड के आधार पर पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं, सुचालक, कुचालक और अर्धचालक। सुचालक में संयोजकता बैंड और चालन बैंड एक दूसरे के संपर्क में रहते हैं, जिससे वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई जीरो हो जाती है। इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं जो धारा प्रवाह का कारण बनते हैं। कुचालक में संयोजकता बैंड और चालन बैंड के बीच की गैपिंग वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई बहुत अधिक हो जाती है, जिससे अधिक वोल्टेज आरोपित करने पर भी संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में नहीं आ पाते हैं। यानी कुचालक में मुक्त इलेक्ट्रॉन उपस्थित नहीं होता है, मतलब धारा प्रवाहित नहीं होती है। अर्धचालक में संयोजकता बैंड और चालन बैंड के बीच की वर्जित क्षेत्र की चौड़ाई कम होती है, जिससे अधिक वोल्टेज आरोपित करने पर संयोजकता बैंड के इलेक्ट्रॉन चालन बैंड में चले आते हैं, जो धारा प्रवाह का कारण बनते हैं। अर्धचालक पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा। अर्धचालक पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, केमिस्ट्री में भी पढ़ना है, केमिस्ट्री में भी पढ़ना है, लेकिन केमिस्ट्री में और physics में अंतर हो जाता है। केमिस्ट्री में पढ़ना है कि अर्धचालक पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, पी टाइप और एन टाइप।
केमिस्ट्री में पढ़ना है कि अर्धचालक पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, पी टाइप और एन टाइप। लेकिन physics में कहता है कि अर्धचालक पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, नैज अर्धचालक, इसको शुद्ध भी कहते हैं, और बाह्य अर्धचालक, इसको अशुद्ध भी कहते हैं। केमिस्ट्री में ये दोनों नहीं पढ़ना, केमिस्ट्री में डायरेक्ट पढ़ना है कि अर्धचालक दो प्रकार के होते हैं, पी टाइप और एन टाइप। लेकिन physics में कहता है कि नहीं, अर्धचालक दो प्रकार के होते हैं, शुद्ध और अशुद्ध, नैज और बाह्य। और बाह्य अर्धचालक दो प्रकार के होते हैं, पी टाइप और एन टाइप। पी टाइप और एन टाइप, याद रखिएगा। केमिस्ट्री में डायरेक्ट अर्धचालक दो प्रकार के, पी टाइप और एन टाइप। लेकिन physics में अर्धचालक दो प्रकार के, शुद्ध और अशुद्ध, नैज और बाह्य, याद रखिएगा। कह रहा है कि अर्धचालक पदार्थ दो प्रकार के होते हैं, एक नैज अर्धचालक जिसको शुद्ध अर्धचालक भी कहते हैं, और एक होता है बाह्य अर्धचालक जिसको अशुद्ध अर्धचालक कहते हैं। वह अर्धचालक जो प्रकृति में अपने आप पाया जाता है, वह अर्धचालक जो प्रकृति में स्वतः पाया जाता है, शुद्ध अर्धचालक कहलाता है। वह अर्धचालक जो प्रकृति में स्वतः पाया जाता है शुद्ध अर्धचालक कहलाता है। जैसे जर्मेनियम और सिलिकॉन, मात्र यही दो ऐसे अर्धचालक हैं जो प्रकृति में स्वतः पाए जाते हैं। यही दो अर्धचालक हैं जो प्रकृति में स्वतः पाए जाते हैं, अपने आप पाए जाते हैं। लेकिन इनकी चालकता इतनी कम होती है कि केमिस्ट्री में इसको अर्धचालक माना ही नहीं जाता है। इनकी चालकता इतनी कम होती है कि केमिस्ट्री में इसको अर्धचालक नहीं माना जाता है। केमिस्ट्री में आपसे सर कहेंगे कि जर्मेनियम और सिलिकॉन अर्धचालक नहीं है, लेकिन physics में आप किसी भी बुक को खोल के देखिएगा तो जर्मेनियम और सिलिकॉन शुद्ध अर्धचालक, नैज अर्धचालक कैटेगरी में आते हैं। वह अर्धचालक जो प्रकृति में स्वतः पाया जाता है। नैज जो वर्ड बना है वो निजी से बना है, निजी माने अपना, स्वतः। तो वह अर्धचालक जो प्रकृति में स्वतः पाया जाता है वो नैज अर्धचालक है। इसे शुद्ध अर्धचालक नाम से भी जानते हैं। जर्मेनियम और सिलिकॉन दो ही शुद्ध अर्धचालक हैं। जर्मेनियम और सिलिकॉन दो ही शुद्ध अर्धचालक हैं। कह प्रयोग से ऐसा पाया जाता है, प्रयोग से ऐसा पाया जाता है कि जब शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाते हैं, शुद्ध अर्धचालक में जब अशुद्धि मिलाते हैं, शुद्ध अर्धचालक में जब हम अशुद्धि मिलाते हैं तो उसकी चालकता अचानक बहुत बढ़ जाती है। शुद्ध अर्धचालक में जब अशुद्धि मिलाते हैं तो उसकी चालकता बहुत अचानक बढ़ जाती है। शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने की प्रक्रिया को डोपिंग कहते हैं। शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने की प्रक्रिया को डोपिंग कहते हैं।
शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने की प्रक्रिया को डोपिंग कहते हैं। डोपिंग के फलस्वरूप जर्मेनियम और सिलिकॉन की चालकता बहुत अधिक बढ़ जाती है। डोपिंग के कारण जर्मेनियम और सिलिकॉन की चालकता बहुत अधिक बढ़ जाती है। शुद्ध अर्धचालक जर्मेनियम और सिलिकॉन, शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने से उसकी चालकता बहुत बढ़ जाती है। शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने की प्रक्रिया को डोपिंग कहते हैं। शुद्ध अर्धचालक में यदि अशुद्धि मिलाते हैं तो उसे डोपिंग कहते हैं। तो शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने की प्रक्रिया के बाद, डोपिंग कराने के बाद जो अर्धचालक मिलता है उसे हम बाह्य अर्धचालक, अशुद्ध अर्धचालक कहते हैं। शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने के फलस्वरूप, डोपिंग कराने के फलस्वरूप जो अर्धचालक मिलता है उसे अशुद्ध अर्धचालक कहते हैं। शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने के फलस्वरूप जो अर्धचालक प्राप्त होता है, तो शुद्ध अर्धचालक में डोपिंग कराने के फलस्वरूप, शुद्ध अर्धचालक में डोपिंग कराने के फलस्वरूप जो अर्धचालक प्राप्त होता है उसे हम अशुद्ध अर्धचालक कहते हैं। शुद्ध अर्धचालक में डोपिंग कराने के फलस्वरूप जो अर्धचालक प्राप्त होता है उसे हम अशुद्ध अर्धचालक कहते हैं। शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने के बाद उसकी चालकता बहुत बढ़ जाती है, तो शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धि मिलाने की प्रक्रिया को डोपिंग कहते हैं। शुद्ध अर्धचालक में डोपिंग के फलस्वरूप जो अर्धचालक मिलता है उसे बाह्य अर्धचालक, अशुद्ध अर्धचालक कहते हैं। अशुद्ध अर्धचालक दो प्रकार के होते हैं, पी टाइप और एन टाइप। अशुद्ध अर्धचालक दो टाइप के होते हैं, पी टाइप और एन टाइप। बहादुर पी टाइप और एन टाइप अर्धचालक बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण है। पी टाइप और एन टाइप अर्धचालक बहुत ही अधिक महत्वपूर्ण है, तो इसके बारे में हम अगले क्लास में अब कल जानेंगे। आज के इस क्लास में इतना ही, धन्यवाद। अब आप लोगों को किन्हीं को कोई सवाल।